इस पूरी बातचीत जानकारी के लिए और अब बड़ी ख़बर का रुक करें ठीकम गर से जहां कॉंग्रस उधाय के घर पर ED की टीम में छापा मारा है याद्वेंद्र सिंग बुंदेला के घर ED पहुची है घर के अंदर टीम की कारवाई जारी है दो तीन अलग-अलग एज इजन्सिया जांच कर रही है तो ये जानकारी मिल रही है पीतमगर से जहां पर कॉंग्रस उधाय के घर पर याद्वेंद्र सिंग बुंदेला के घर पर चापा पड़ा है ED का और घर के अंदर टीम की कारवाई जारी है दो तीन दो से तीन अलग-अलग एजन्सियों के जा जांच की बात निकल कर सामने आ रही है तस्थीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं जहां याद्वेंद्र सिंग बुंदेला जो कॉंग्रस के विधायक है उनके घर पर ये छापा पड़ा है दो से तीन अलग-अलग एजन्सियों के जांच करने की बात निकल कर सामने आ रही है तस्वीरे आपको एक्स्क्लूजिव दिखा रहे हैं राजी रावत हमारे सायोगी भी जुड़ गया है राजी बताए क्या जानकारी है शापे को लेकर देखे जो बताए जा रहा है कि एडी की टीम है और अलग-अलग एजन्सियां है जो यादबन सिंग गुंदिला की अंदर घर की अंदर मौजूद है और चापामार कारवाई आज सुवए नहों ने की हो और यहाई कारवाई अभी भी चल रही है और यह इस मामले में को लेकर जैसा कि हमारे अगया संभव नहीं तो कुस दिरबाद वह ब्रीफ करेंगे कि किस मामले को ले कर आये थे और जो पहले भी एयर टीम आई थी और उनके जो बेटे है सा सलसें और उनके खलाप कोई करवाई पहले जाच की जा रहे थी उसी मामले को लेकर यह भी जोड़ा जा रहा है और बताये जा रहा है की ीडि की की टीम भी यहां पे मौजूद है, हाला कि मीडिया कर्मियों को बहां जाने से रूप दिया गया है और जो सुदक्ष्चा कर्मी हैं बाहर तेनाथ हैं बहां मीडिया की team को अंदर जाने नहीं दे रहे हैं जाजीव याद्वेंद्र बुंदेला कहा है इसको लेका कोई जानकारी क्या वो घर के अंदर मौचूद है पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि दो तीन अलगलग टीमें हैं जो लगातार यादवेंसिंग मुंदिला के यहां छापा मार कार रवाई कर जाच कर रही है और जाच में कुछ दिरवाद सपश्ट होगा कि हाला कि कौन-कौन सी टीमें हैं कहा कहा की टीमें हैं और किस मामले को लेकर जाच कर रही है यह थोड़ी दिरवाद सपश्ट हो पाएगा बिल्कुल और यहां पर जो अलग-अलग एजन्सियों की बात कही जा रही है राजीव उसको एक एक कोई इंफर्मिशन की एडी के लावा और कौन-कौन से जन्सी हो सकती है देखे अपना यह भी सामने आ रहा है कि जो असम की पुलिस है बहां भी एक टीम हो सकती हो और एडी की जो टीम है बहां पर मौजूद है और जो तीकमगड के जो एस्पी है उनका कहना है कि दो-तीन अलग-अलग एजन्सियां है जो अपना काम कर रही है और कारवाई के लि तेनात हैं तो बहां पर किसी भी व्यक्ति को अंदर जाने से मना कर रहे हो तो घर के अंदर जो कारवाई है तो जो टीम के अधिकारी मौजूद है और उनके परिवार के लोग मौजूद है तो उनहीं से जो पूश्टाच कर रही है और कारवाई की जा रही है हलाकि यह इस आप एडी की टीम जो है वो मौझूद है और तमाम जो एजनसियां है वो मौझूद है लिकिन राजीव का पुराने मामले को लेकर अब ठीक है आजी लोटेंगे आपके पास Congress के प्रवक्ता अबिना परोलिया जी फोर लाइन पर जुड़ गए अब इनव जी क्या जानकारी ह कंचे क्या आपको आपके प्रवाय के खाता पड़ा है जी मुझे भी आपके दौरा ही जानकारी प्राप्त होई है मीडिया के माध्यम से और जू भी कानवाई हो रही है वहां पी देख रहहा है और हमें भी पता चल की प्राप्त होगी वो तब के सामने दहेंगी कि क्यों ऐब पुलर्फ जानकरी से यह कहा कि मेंदुरे चाहर्थ मिल्ड़ीर और खुरेम जांकरी है आप ऐसे कोई इस तरह की जानकरी हो इस तरह संखरी मुझे कि जानकरी तो नेहीं में-घढ़े उह में बारा करेम लेकिन जो भी है वहाँ पर सभी पुलिस अधिकारी भी है, पुलिस बल भी है, भारी दादाद में पुलिस भी है, यह जाहरकारी चैनल के बाते हैं नहीं मिल रही है?